यह बहुत ही कम समय में जट पठ आप इसे नास्थे में यह लंज़ बोक्स में आप इसे बचाप 8 बाल इसे ga Arg मैंगे साथ में हम इसक करेंगे 4 tb Πूं को किण ऑई कि हम ऑईल को कुछ सेकंड के लिए गरम होने देंगे इस पे एड़ करेंगे हाप टी स्पून क्यों मिन सिट्स साथी में हम टू पिंच हिंक का स्थमाल करेंगे इसके साथ हम दो हरी मीच का भी इस्तमाल करेंगे हम इसे चोटे चोटे टुफ्रों में कट कर लिया है अब हम इन्हें को सेकंड के लिए हम इस तरीके से चटकने देंगे अब यह चटक चुकी है इस टाइम पर हम इस पर एड़ करेंगे कट करके रखी हुई 250 ग्राम की परवल जो मैंने इस तरीके से लंबाई में कट कर ली है और साथ में आप इसका भी आप एड़ कीजिएगा साथी में एड़ करेंगे 3 मेडियम साइजी आलो जिसे मैं ने स्म तरीके से लंबाई में में कट की है एड़ करेंगे स्वाद अनुसार नमक आप अपने अपने स्वाद के अनुसार कम थादा नमक अस्तमाल कर सकते È अट करेंगे 1 तीजपून हल्दी पाउडर, 1 तीजपून लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर 1 तीजपून, साथी में हम 1 तीजपून गरम मसाला पर इस्तमाल करेंगे, इससे सबजी की टेस्ट बहुती स्वाधिस्ट बनती है, अब हम इन्हें चम्मच के मदद से अच्छे तरीके से मिला लेंगे, ताकि सबजीया की संग मसाले अच्छे तरीके से मिल जाए, अब सब्जिय अच्छे तरीके से मिक्स हो चुकी है अब हम इने 7-8 मेट तक कवर करेट से कुक कर लेंगे ताकि आलू और परवल पूरी तरीके से सॉफ्ट हो जाए साथ से 8 मेट हो चुकी है चलिए अब हम चेक कर लेते हैं आप देखी रहे हैं आलू और परवल पूरी तरीके से सॉफ्ट हो चुकी है हम आपको चमज के मदद से प्रिश्ट करके लिखा लेते हैं साथी में हम थोड़ी धन्यपत्ता का निशिंग कर लेते हैं इससे सब्जी का टेस्ट और बढ़ जाती है अब हम इन्हें फिर से एक बार चमज के मदद से अच्छा तरीकी से मिला लेंगे अब हम इन्हें कुछ सेकंड तक ढखकर इहें को खोने दे अभी आलू परवल की स अच्छे लगी हो तो मेरे चैनल के सम्हें जूड़े रहें मेरे चैनल को लाइक शेयर सपोर्ट और सब्सक्राइब करना ना बोले मिलते हैं नेक्स रेसिपिकेसं तब तक लिए गुड़ बाई एंड टेक्यों